हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए एक ऐसे पराठे की रेसिपी लेके आई हूँ जो शायद आज से पहले आपने ना देखा होगा, ना खाया होगा, ना कभी सोचा होगा कि ऐसा भी पराठा बन सकता है। ये पराठा कभी भी किसी भी टाइम आप बना सकते हो, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में। तो फिर देर किस बात की, चलिए बनाते हैं। तो फ्रेंड्स, इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले हमें लेना है एक कप गेहूँ का आटा और साथ में ही एक कप मैदा ले लेंगे। दोनों क्वांटिटी सेम रहेगी। अब इसमें डालना है फ्रेश मलाई एक चम्मच। मलाई डालने से बहुत ही अच्छा टेक्सचर आता है, एकदम मुलायम सॉफ्ट पराठा बनता है। मलाई डला हुआ पराठा आप एक दिन बाद भी खाएँगे ना, इतना ज़्यादा सॉफ्ट रहेगा, एकदम रुई की तरह। तो देखिए, बहुत ज़्यादा भी हमने नहीं डाला है, बस एक ही चम्मच डाला है इसमें। तो अब अच्छी तरह से हमने मिक्स कर लिया है। यदि आप आटे में मलाई नहीं डालना चाहते हो, यदि नहीं है तो आप उसमें एक चम्मच तेल डाल सकते हैं। तो अब अच्छी तरह से सभी चीज़ मिक्स हो चुका है। तो अब क्या करेंगे, थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के सेमी डो लगा लेंगे। बहुत सख्त भी नहीं रखेंगे, गीला भी नहीं रखना है। नॉर्मल जैसे हम लोग पराठा का आटा लगाते हैं ना, वैसे ही लगाना है। तो अब ये पराठा का आटा लग चुका है, तो रेस्ट के लिए थोड़ी देर के लिए छोड़ देना है, ज़्यादा से ज़्यादा पाँच से सात मिनट। तो पाँच से सात मिनट हो चुका है। तो अब क्या करेंगे, लोई मीडियम साइज़ का लेंगे, बहुत बड़े साइज़ का नहीं लेना है। अब उसमें थोड़ा सा सूखा आटा लगाएंगे। सूखा आटा लगा के नॉर्मल तरीके से बेल लेंगे। आप देख सकते हैं इतनी अच्छी तरह से आटा लगा है कि बेलन एकदम स्मूथ चल रहा है। तो हमने मीडियम साइज़ का रोटी बेल के रेडी कर लिया। बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखा है, थोड़ा सा मोटा ही रखा है। तो अब क्या करना है, अब लेना है ये पैकेट वाली दूध जो आती है ना दस रुपये में, पाउडर दूध जिसे बोलते हैं, वो दूध है। क्योंकि आज मैं बना रही हूँ दूध पराठा। अब दूध पराठा क्या होता है, पाउडर दूध से बनाएंगे, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में। तो स्टार्टिंग में थोड़ा सा तेल लगा लेंगे रोटी के ऊपर, बहुत ज़्यादा नहीं लगाना है, थोड़ा सा ही लगाना है। अब क्या करना है, पाउडर दूध लेना है। पाउडर दूध को पूरे स्प्रेड कर देंगे रोटी के ऊपर। पहले जब हम लोग के टाइम में चीनी पराठा बनाया जाता था, बहुत ही शौक से खाते थे, लेकिन चीनी पराठा आजकल के बच्चे खाना पसंद नहीं करते हैं। तो आप ये दूध पराठा बना सकते हो, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में। तो देखिए, अब हमने पूरा अच्छे से दूध स्प्रेड कर दिया है। ये मीठा होता है, शक्कर डालने की ज़रूरत नहीं है। यदि आप मीठा थोड़ा सा खाना पसंद करते हैं तो थोड़ा सा आप चीनी भी इसके ऊपर डाल सकते हैं। यदि कभी कुछ भी समझ में नहीं आ रहा होंगे नाश्ता में क्या बनाया जाए, तो ये दूध पराठा बना सकते हो। तो बस इस तरह से हल्के हल्के हाथ से फोल्ड कर देना है, हल्का हल्का प्रेस कर देंगे। अब इधर से भी फोल्ड कर देंगे। ये चौकोन आकार का हो गया स्क्वायर में।
बस अब आसानी से इसे फिर से बेल लेंगे। हल्का सा सूखा आटा इसके ऊपर लगा देंगे तो सूखा आटा लगाने के बाद क्या होता है, बहुत ही आसानी से आप बेल सकते हो। ये पराठा थोड़ा सा मोटा ही रहता है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं रहता है, तो आप पतला ना बेलें। तो देखिए हमने पूरी अच्छी तरह से पराठे को बेल लिया है। अब इसी आटे से मैं एक और पराठा आपको बनाना बताती हूँ। बस ऐसा ही लोई लेंगे, थोड़ा सा सूखा आटा लगा के बेल लेंगे। जितना बड़ा पहले वाला पराठा हमने बेला था बस उतना ही बड़ा बेलना है। तो अब क्या करना है, एक क्यूब चीज़ स्लाइस लेंगे। यदि आप स्लाइस वाला चीज़ है वो भी ले सकते हैं, यदि नहीं है ये तो क्यूब वाला ही ग्रेटर से ग्रेट कर लें। जितना चीज़ पसंद है उस हिसाब से आप चीज़ को डाल सकते हैं। मैं आज एक क्यूब डाल रही हूँ। तो हमने पूरा चीज़ को ग्रेट कर लिया है तो इसमें डाल देंगे थोड़ा सा चिली फ्लेक्स, ज़्यादा नहीं डालना है। साथ में आधा चम्मच ऑरिगेनो डालेंगे। ऑरिगेनो थोड़ा सा ज़्यादा डालें, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। अब फोल्ड कर देंगे नॉर्मल तरीके से, जैसे पहले वाला पराठा हमने फोल्ड किया था बस वैसे ही फोल्ड करना है। ये भी पराठा बहुत ही टेस्टी लगता है। बस अब ये भी फोल्ड हो गया है तो इसे भी सेम तरीके से बेल लेंगे। तो हमने दोनों पराठा को बेल के रेडी कर लिया है तो अब पराठे को सेकेंगे। उसके लिए क्या करेंगे, एक तवा गरम करेंगे। गरम तवा के ऊपर बेला हुआ पराठा को डाल देंगे। तो एक बार फिर से एक साइड सिक चुका है तो पलट लेते हैं, दूसरा साइड भी सेम इसी तरह से सेकेंगे। तो अब ये दोनों साइड अच्छी तरह से सिक चुका है तो थोड़ा थोड़ा सा घी डल लगा लेंगे। घी लगाएँगे जैसे ही वैसे ही पराठा एकदम अच्छी तरह से बलून की तरह फूलने लगेगा। तो इस साइड भी लगाते हैं और लगा के अच्छी तरह से सेक लेंगे एकदम गोल्डन होने तक। तो देखिए पूरी अच्छी तरह से ये पराठा फूल चुका है। तो अब इस पराठे को निकाल लेते हैं प्लेट में और दूसरा जो हमने चीज़ को स्टफ्ड करके रखा है उस पराठे को भी सेक लेते हैं। दूसरे को भी सेम इसी तरह से सेकेंगे। बस एक साइड सिक चुका है, दूसरा साइड भी हमने पलट लिया है। पलट के इसके ऊपर भी थोड़ा सा घी लगाएंगे। जैसे ही आप इसमें भी घी लगाएंगे वैसे ही पराठा फूलने लगेगा। तो जब दोनों साइड हल्का हल्का सिक जाएगा ना पराठा, तब आप इसके ऊपर घी लगाइएगा तो देखिएगा कैसे फूलता है। और कम आंच में थोड़ा सा सेकें कि अंदर पूरी अच्छी तरह से चीज़ मेल्ट हो जाए। तो बस अब इस पराठे को भी गोल्डन होने तक सेकना है। तो दोनों पराठा बन के रेडी हो गया है। ये चीज़ पराठा है, तो आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी तरह से बना है, एकदम चीज़ी। मैं आपको इसे कट करके दिखाती हूँ। कट करते टाइम ही इतनी अच्छी खुशबू आ रही ना चीज़ की, आपको बता नहीं सकती हूँ। तो एकदम चीज़ी पराठा बन के रेडी हुआ है। आप देख सकते हैं पूरा चीज़ अच्छी तरह से मेल्ट हो गया है। दूध पराठा भी आपको कट करके दिखाती हूँ। ये भी बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। जब कभी भी कुछ समझ में नहीं आ रहा हो तो आप इसे बना सकते हैं। थोड़ा सा मलाई जैसा लगता है। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी तरह से पूरा चारों साइड फैला हुआ है दूध। तो फ्रेंड्स, अगर आज की ये दोनों पराठे की रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।